हेलो एवरीवन, मैं हूं सुष्मिता त्रिपाठी, आप सभी की होस्ट और दोस्त, और मैं उम्मीद करती हूं कि आप सभी बहुत अच्छे हो, बहुत स्वस्थ हो, आपके घर में भी सभी अच्छे होंगे। तो आप मेरे पीछे कुछ लिखा हुआ देख रहे हो, आप सोचते हो कि मैडम ये क्या लेकर आ जाती हैं, डेट्स लेकर दिन बताती रहती हैं, ठीक है। जो पीछे लिखा हुआ है बड़े इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, ये वो डेट्स हैं जो आपको आपके सपनों को पूरा कराने में बड़ी मदद करने वाले हैं, क्योंकि ये एग्जामिनेशन डेट्स हैं। जी हाँ, पूरे साल का सबसे पहला एग्जाम जो आईबीपीएस कंडक्ट कर रहा है वो है आरआरबी, और ये आरआरबी की प्री की डेट्स हैं, ये मेंस की डेट है। अब बहुत, मैं क्यों ये लिखी हूँ, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है ना कि मैडम क्यों ये लिख कर आई हैं और क्यों सामने हमारे खड़ी हो गई हैं। इसलिए मैं लिख कर आई हूँ क्योंकि अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो ये कह रहे हैं कि मैडम समझ नहीं आ रहा है कहाँ से शुरू करें, मैडम पढ़ाई में कुछ दिल नहीं लग रहा है। और मैंने ये देखा एक रिलक्टेंस, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो notification का वेट कर रहे हैं। तो अगर आप आज से दिन गिनो, कुछ आपको पचहत्तर छिहत्तर दिन मिलेंगे इतने दिनों में, प्री की बात कर रही हूँ, मेंस में थोड़े और ऐड कर लो, क्या हो जाएगा। इतने ही दिन है जब आप प्रिपरेशन करो, लेकिन आप वेट कर रहे हो कि notification आ जाए तब हम चलें और तब शुरू करें अपनी प्रिपरेशन। तो notification आने में कुछ टाइम है, कितना टाइम है चलो ये डिस्कस करते हैं। इसके लिए हम पहले देखेंगे कि पिछले साल notification और एग्जामिनेशन डेट्स का क्या कनेक्शन रहा था। तो एक बार इधर नजर डाल लेते हैं। जैसे आप देख सकते हो पिछले साल की 2020, 21, 22 notification डेट और एग्जाम डेट्स पीओ और क्लर्क की आरआरबी की क्या रही हैं, तो जरा ध्यान दीजिएगा। देखो कोविड टाइम था, उस वजह से सारे के सारे एग्जामिनेशंस कुछ डिले थे, बाद में सब अपने नॉर्मल रेंज में आ गए थे। कोविड के दौरान 30 जून 2020 को notification आती है और एग्जामिनेशन 12 से 13 सितंबर पीओ का होता है, 19, 20, 26 सितंबर क्लर्क का होता है। टाइम को गैप देखो कितना है, 30 जून से लेके सितंबर, जुलाई, अगस्त, सितंबर, दो से ढाई महीने हार्डली आपको मिल रहे हैं। अब इधर आके देखो 2021 वाला, 2021 में 7 जून को notification आती है और एग्जामिनेशन डेट है 1 और 7 अगस्त, 8 और 14 अगस्त पीओ और क्लर्क का। फिर से अगर आप अपना दिमाग लगाओ और देखो, यहाँ पे आपके जून के कुछ दिन हैं, ठीक है, 22-23 दिन जून के हैं, 30-31 दिन आपके जुलाई के और शुरू के 5-6 दिन आपके अगस्त के हैं। ले दे के वही 2 महीने आपको मिल रहे हैं, यानी 55 60 65 दिन। और इधर देख लो 6 जून 2022 notification आती है, एग्जामिनेशन आपका पीओ का होता है और क्लर्क का 20 21 अगस्त, 7 13 14 अगस्त, ये आपका एग्जामिनेशन होता है। फिर से जरा डेट डेज को काउंट कर लो, बहुत आसानी से कर सकते हो। यहाँ 24 दिन आपका मिलता है, चलो 23 कर लेते हैं, उधर 31 डेज आपके जुलाई के हो जाते हैं और शुरू का 2 हफ्ता या 1 हफ्ता ही कहो, 7 से शुरू एग्जामिनेशन, फिर आपका आ जाता है, फिर वही कहोगे 55 60 65 दिन हार्डली मिलते हैं। तो अभी भी 10-15 दिन है, इस हिसाब से हम कह सकते हैं आने वाले 10 से 15 दिन में notification आएगी, और notification आएगी तभी आप लोगों को लगेगा पढ़ना है, नहीं भाई ये गलत है।
notification के पहले से पढ़ सकते हो, क्यों रोक रहे हो खुद को? क्या ऐसा है जो आपको रोकता है? मत पढ़ भाई, notification आएगा तभी पढ़ना है, छोड़ दो सारी बातों को। बस ये याद रखो कि जो हमने सपने देखे हैं, जो हमने सोचा है इतने दिनों से, जो हमारे माँ बाप कितने दिन से उम्मीद लगाकर बैठे हैं, वो इस बार पूरा करना है। Notification कुछ नहीं होता है, notification बस ये हो जाता है कि हाँ भाई आपने इतने पैसे दे दिए हैं और अब आप जो है एग्जामिनेशन के लिए एंट्री करोगे। लेकिन प्रिपरेशन का कहीं बैनर नहीं होता है कि notification आएगा, जो इस दिन से प्रिपरेशन करेगा उसी की एंट्री होगी। एंट्री उसी की होती है जो डे वन से प्रिपरेशन करता है। तो क्यों रुके हो? Notification का मत वेट करो। आज से 10-15 दिन में, जैसा मैंने कहा 76 दिन आज से हैं, जब जैसे ही आपका 60 दिन होता है वैसे ही आपकी notification आ जाएगी। उसके हिसाब से आज कह सकते हो कि आज से 15 दिन के बाद notification आ जाएगी, यानी फर्स्ट वीक ऑफ जून या second maximum week of June तक आपकी notification आपके सामने रहेगी। तब का इंतजार करके आज से बैठे हुए हो, बड़ी गलत काम कर रहे हो, ऐसा नहीं करना है। अब इस सिचुएशन में आप अपने आप से दो क्वेश्चंस पूछो, what do you want to achieve, what can you achieve. एक है आप क्या चाहते हो और दूसरा आप क्या कर सकते हो। सभी लोग नहीं चाहते हैं, इनफैक्ट मेहनत करके इतनी परिश्रम कौन करना चाहता है, लेकिन मजबूरी में सभी करते हैं। क्या सबको पसंद है दिन रात परिश्रम करना? क्या लोगों को अच्छा लगता है पूरे पूरे रात रात भर पढ़ना, दिन दिन भर पढ़ना? नहीं, लेकिन उन्हें कुछ करना है इसलिए उन्हें ये करना होता है। तो जो हमारा दिमाग है ना, वांट पे, वांट को हटा दो, हमें फोकस करना है व्हाट कैन वी अचीव. और जो हम अचीव करना चाहते हैं वो सिर्फ एक ही तरीके से होगा, वो होगा पढ़ के। तो अगर आप इधर आकर जानना चाहते हो कि आप क्या अचीव करना चाहते हो, आपको क्या करना है, अगर ये क्लियर है तो पढ़ाई तो आज ही से करनी है। और मुझे उम्मीद है कि बहुत लोग आप में से पढ़ते भी होंगे। अब इतनी सारी चीजों के बाद से हमारे माइंड में एक क्वेश्चन आता है, हम इतनी पढ़ाई तो कर रहे हैं, क्या हम ये कर सकते हैं? क्या हम इस बारी इसको क्रैक कर सकते हैं? क्या ये हमारे लिए पॉसिबल है? तो मेरा आंसर आपसे यह है, अ बिग यस। क्यों नहीं कर सकते हो? अगर पढ़ रहे हो तो it is a big yes, you can. लेकिन अगर नहीं पढ़ रहे हो तो सोचो क्यों नहीं पढ़ रहे हो। और जो इतने सारे हैं जो साल की शुरुआत से या शायद बीच के किसी महीने से पढ़ना शुरू कर दिए हैं, वो तुमसे कितने आगे निकल गए। तो तुम्हें कौन रोक रहा है? कोई नहीं। इसलिए भैया पढ़ाई शुरू करो, बहुत हो गया। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि हाँ भाई हमारी तरफ से क्या हमने कुछ प्लान कर रखा है। तो हमने स्पेसिफिकली आरआरबी के लिए जो तैयारी कर रहा है उसके लिए अपनी एक नई बैच लॉन्च कर रही कर रही है जिसका नाम है क्रैकर्स। तो अगर आप आरआरबी के लिए बिल्कुल तैयारी से पढ़ना चाहते हो विदाउट एनी सेकेंड थॉट, और ये खुद को इंश्योर करना चाहते हो you are going to get selected this year, you can join the crackers batch, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
सो ये हमारी तैयारी है, क्रैकर्स में क्या होने वाला है, कैसा होने वाला है, ये सब आपको बता दिया गया है। और अभी आपके लिए हम ओरिएंटेशन भी करेंगे जहां आपको और चीजें क्लियर हो जाएंगी। बट तब तक जो भी क्लासेस आपको अवेलेबल हैं, जो भी सोर्सेज अवेलेबल हैं, उससे करते रहो। बिसाइड क्रैकर्स के साथ में क्रैक करना is a big yes, so do not wait, you can join it today also. I hope आप लोगों को इससे कुछ मोटिवेशन और मिला होगा, आप लोगों ने सोच लिया होगा yes we are going to do, और जो अभी तक नहीं पढ़ रहे हैं वो आज से पढ़ना शुरू कर देंगे, ठीक है। बाकी जीए के लिए क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, ये एक मैं सेशन जरूर करूंगी। बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे थे मैडम आप नहीं दिखती हो, यूट्यूब पे कम दिखती हो, तो कुछ बिजी शेड्यूल चल रहा था, कुछ हमारे अपनी प्लानिंग्स चल रही थी, उधर थोड़ा सा अभी मैं व्यस्त थी। बाकी अब आपको मेरी क्लासेस भी दिखेंगी, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। I hope आपको सेशन से कुछ मोटिवेशन मिला हो और आप पढ़ाई करने लग जाओ, और बाकी जो कर रहे हो वो और ज्यादा मेहनत करके पढ़ाई करो, जो नहीं कर रहा हो वो आज से करो, इंतजार मत करो। And I wish you people a very good luck for all your upcoming examinations. Have a good day ahead. Jai Hind, Jai Bharat. God bless you all. Love you. Bye bye.